हेलो बच्चों, हमें यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया गया है। चलो इस क्वेश्चन को हम एक बार पढ़ लेते हैं। So the question says two identical charge spheres suspended from a common point by two massless strings of length L. तो यहाँ पे दो आइडेंटिकल चार्ज स्फीयर हैं और दोनों को एक स्ट्रिंग से एल लेंथ का स्ट्रिंग से झुलाया गया है और दोनों ही इनिशियली d distance apart है, जहाँ पे कि जो d है सेपरेशन दोनों का वो बहुत ही स्मॉल है स्ट्रिंग लेंथ से। और दोनों क्यों d distance apart है? दोनों के बीच में म्यूचुअल repulsion है इसीलिए। The charges begin to leak from both the spheres at a constant rate. दोनों पे ही चार्ज लीक हो रहा है, यानी कि घट रहा है चार्ज। तो as a result the spheres approach each other with velocity v। तो क्योंकि चार्ज लीक हो रहा है, दोनों के बीच में repulsion फोर्स कम होगा, तो दोनों अप्रोच कर रहे हैं एक दूसरे के तरफ। तो v varies as function of distance x between the spheres. तो जो वेलोसिटी है v से अगर वो अप्रोच कर रहे हैं तो वो x के साथ कैसे फंक्शन में वैरी करेगा वो हमें फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम यहाँ पे एक फिगर बना लेते हैं। तो ये हमारा दो स्ट्रिंग्स है एल लेंथ का, दोनों पे ही स्पीयर्स यहाँ पे लगे हैं, चार्ज स्पीयर्स, और दोनों ही बिल्कुल आइडेंटिकल चार्ज स्पीयर हैं। तो दोनों का चार्ज क्यू ले लेते हैं हम। सेपरेशन दोनों के बीच में जो है वो कितना है, इनिशियली d distance apart है दोनों का। और ये एंगल जो दोनों के बीच में है इसे हम क्या करते हैं, थीटा ले लेते हैं। तो यहाँ पे एक मास जो है चार्ज स्पीयर का, उसका अगर m होगा तो इसके ऊपर जो डाउनवर्ड फोर्स रहेगा वो mg, और इसके ऊपर भी डाउनवर्ड फोर्स कितना mg, क्योंकि दोनों मास का जो फोर्स है वो डाउनवर्ड तरफ है और इन जो स्ट्रिंग्स है इन पे टेंशन मान लीजिए T रहेगा। तो डाउनवर्ड फोर्स mg अगर है तो ये टेंशन को अगर हम कंपोनेंट में तोड़ दें तो ये वाला जो कंपोनेंट है मास के अपोजिट वो T cos theta, इस वेट के अपोजिट जो टेंशन फोर्स रहेगा वो T cos theta और इसका भी T cos theta, और जो T sin theta है वो यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक जो repulsion है इस तरफ repulsion है F E हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक repulsion, और यहाँ पे जो टेंशन का इनवर्ड फोर्स है जिस दोनों को अट्रैक्ट कर रहा है वो कितना है T sin theta दोनों का। तो यहाँ पे भी T sin theta और यहाँ पे भी T sin theta. तो अगर हम T sin theta divided by T cos theta कर दें तो यहाँ पे T cancel हो जाएगा, तो हमारा जो tan theta है वो कितना हो जाएगा, वो हमारा electrostatic force F E divided by M G हो जाएगा, यानी कि tan theta will be equals to one by four pi epsilon naught q square, दोनों का चार्ज q है तो क्यू स्क्वायर और सेपरेशन कितना है d square m into g. लेकिन हमें ये भी पता है जो tan थीटा है यहाँ पे वो x divided by two L है, तो यहाँ पे दोनों को अगर हम इक्वेट करें तो x divided by two L हमारा हो जाएगा one by four pi epsilon naught q square divided by x square into m g. और x यहाँ पे दोनों के बीच में सेपरेशन जैसे फंक्शन x का है उसको हमने x ले लिया है। तो यहाँ पे क्लियरली ये टर्म्स कांस्टेंट टर्म्स अगर हम हटा दें तो हमारा जो q स्क्वायर है वो proportional to x to the power three हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो लेंथ और जो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है वो कांस्टेंट है। तो हमारा जो q है वो proportional to x to the power three by two हो जाएगा। तो d q divided by d t जो है वो हो जाएगा, अगर इसका डेरिवेटिव ले लें तो three by two x to the power one by two हो जाएगा into d x by d t. लेकिन हमें पता है जो rate of change of charge leakage d q by d t ये इक्वल्स टू एक कांस्टेंट है, तो हमें ये क्वेश्चन में गिवन है। और हमें ये भी पता है कि जो d x by d t होता है वो इक्वल्स टू we होता है। तो हम यहाँ पे ये लिख सकते हैं कि जो v होगा ये d q by d t तो कांस्टेंट है, थ्री बाई टू भी कांस्टेंट है, तो v हमारा प्रोपोर्शनल टू होगा x to the power minus one by two. जो वेलोसिटी है वो x के ऊपर कैसे डिपेंड करता है, तो proportional to minus one by two x to the power minus one by two, यानी कि ऑप्शन ए। तो आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.